Hello students, welcome back. JEE mains almost done हो गया, अब सिर्फ दो दिन का एग्जाम बचा हुआ है जो कि कल यानी कि एट्थ और नाइन्थ अप्रैल को है, ठीक है। दो दो शिफ्ट में दोनों दिन एग्जाम होगा। उसके बाद JEE मेंस डन हो गया। उसके बाद अब जो सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम आने वाला है वो है JEE advance. JEE advance के क्वेश्चन काफ़ी कॉन्सेप्चुअल होते हैं, लेंदी नहीं होता, ठीक है। तो JEE advanced एग्जाम देने से पहले आपको JEE advanced का पी वाई क्यू जरूर सॉल्व करना चाहिए। एटलीस्ट कम से कम 20 टू 25 ईयर्स का जो पी वाई क्यू है उसको आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। आपको बहुत एक आइडिया देगा कि किस टाइप का प्रॉब्लम आता है और हमें कैसे क्वेश्चन के साथ डील करना है, मैं किस स्टेप के साथ क्वेश्चन को आगे बढ़ाऊं, ठीक है। कैलकुलेशन पे भी ध्यान देना है क्योंकि कई बच्चों को कैलकुलेशन में बहुत प्रॉब्लम होता है। कॉन्सेप्ट क्लियर है लेकिन जब वो कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पे वो गलती कर देते हैं, इस पे भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो आज जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं JEE advanced 2014 का प्रॉब्लम है। देखो ये Paragraph का क्वेश्चन है, क्वेश्चन है Conic Sections से, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे जो इम्पोर्टेंट, अ, आपको बात याद रखना है, Conic Sections एक थ्योरेटिकल चैप्टर है, तो उसका जो थ्योरी पार्ट है, उसका जो रिजल्ट है वो आपको याद रखना पड़ेगा। तो उसका क्वेश्चन देखो चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन पूरा मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए Paragraph का क्वेश्चन है और क्वेश्चन 1 और 2 को आपको सॉल्व करना है। उससे पहले आपको यहाँ से यहाँ तक रिजल्ट जो भी स्टेटमेंट गिवन है ना उसको केयरफुली रीड करना है, राइट। देखो A R S T be non zero, non zero का मतलब है कि ए आर एस टी है ना, ये कभी जीरो के इक्वल नहीं हो सकता, ठीक है। रियल नंबर्स है। Let P Q R S be distinct point on the parabola, मतलब ये चारों पॉइंट Parabola पे लाई कर रहा है। नोट करना, पी का कोऑर्डिनेट गिवन है, क्यू का क्यू का कोऑर्डिनेट नहीं गिवन है, आर का गिवन है, एस का गिवन है। ओके, आगे पढ़ते हैं। Suppose that P Q is a focal chord. अच्छा, तो पी का दे रखा था और पी क्यू क्या दे दिया, फोकल कॉर्ड। तो यानी कि क्यू का निकालना ज़्यादा टफ नहीं है, मतलब आपको रिजल्ट याद है ना तो तुरंत आप चुटकियों में उसको लिख लोगे क्यू का कोऑर्डिनेट, ठीक है। Okay, focal chord of and अब line this and this are parallel where K is this. Okay, एक और के है उसका कोऑर्डिनेट दे रखा है और क्यू आर और पी के क्या है, एक पैरेलल है, लाइन है, ठीक है। आपको द वैल्यू ऑफ आर पहला क्वेश्चन है वो भी इन टर्म्स ऑफ टी, और दूसरा में भी इन टर्म्स ऑफ टी ही ऑप्शन है। ओके, तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोग ना एक रफ फिगर बना लेते हैं Parabola का। देखिए मैंने एक Parabola का बना लिया जो कि इक्वेशन ए गिवन है, स्टैंडर्ड फॉर्म है Parabola का, ठीक है। और ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका ऑरिजिन है, ठीक है। और जीरो कॉमा जीरो डाल दूँ और यहाँ पे इसको बड़ा सा ऑरिजिन कर दूँ, ये वाला पॉइंट, ठीक है ना। ओके, अच्छा यहाँ पे एक पॉइंट पी है, क्योंकि पी है वो ऑन the Parabola है, मतलब Parabola पे लाई कर रहा है, ठीक है। अब मैंने पी क्यों लिया, क्योंकि मुझे क्यू का निकालना था और पी क्यू क्या है, फोकल कॉर्ड है। तो पी का कोऑर्डिनेट यहाँ पे लिख लेता हूँ A T square comma two A T, ठीक है। अब मैं यहाँ से यहाँ तक ज्वाइन करूंगा, ये हो गया क्यू, ठीक है, और ये हो गया क्या, फोकस हो गया, क्योंकि पी क्यू क्या है आपके पास, फोकल कॉर्ड है।
और फोकल कॉर्ड यानी कि कहाँ से पास करेगा, फोकस से पास करेगा। फोकस कहाँ लाई करता है, तो एक्स एक्सिस पे, ये फोकस हो गया और इसका कोऑर्डिनेट क्या हो गया, ए कॉमा जीरो, राइट। इतना तो मैंने बेसिक से लिख दिया। देखो पी आपके पास एक पॉइंट है, उसका कोऑर्डिनेट गिवन है, पी की फोकल कॉर्ड है, तो क्यू का पॉइंट कैसे लिखोगे, ध्यान से देखना। ये हो जाएगा आपके पास A upon T square and then minus two A upon में कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा। कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो पी का जो कोऑर्डिनेट गिवन है वो टी दिख रहा है ना, तो टी की जगह आपको माइनस वन अपॉन टी से रिप्लेस कर देना है। टी को आपको माइनस वन अपॉन टी से रिप्लेस कर देना है, तो आपका कोऑर्डिनेट निकल जाएगा किसका, क्यू का निकल जाएगा। और ए क्या है, ए आपके पास एक रिजल्ट है। अदरवाइज इसको ड्राइव करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है, तो टाइम लगेगा तो क्वेश्चन सॉल्व करने में भी टाइम लग जाएगा, और हमें जल्दी करना है, रिजल्ट याद रखना है, ठीक है। तो देखिए P Q R S, P, P R S सबका कोऑर्डिनेट गिवन था, क्यू का नहीं गिवन था, क्यू का भी आ गया, ठीक है, क्लियर ना, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, देखो आगे दे रखा है Q R parallel to P K, ठीक है, और के का पॉइंट तो दे ही रखा है टू ए कॉमा जीरो। अच्छा पी क्यू आर यहाँ पे देखो, अब मैं लिखने वाला हूँ, ध्यान से देखना, Q R parallel to P K, कहने का मतलब है दोनों पैरेलल है। क्या कॉन्सेप्ट माइंड में आएगा, slope of Q R equal to slope of क्या, पी क्यू, ठीक है। तो आपके पास Q और R मतलब दो पॉइंट था, दोनों का कोऑर्डिनेट गिवन है, P और K इन दोनों का भी गिवन है, तो हमें स्लोप निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब आप समझो A और दूसरा एक B, दो पॉइंट गिवन है, इसका कोऑर्डिनेट गिवन है x one and then comma y one और इसका गिवन है एक्स टू एंड देन कितना वाई टू, ठीक है। तो स्लोप ऑफ ए बी क्या लिखोगे आप, slope of A B which is equal to Y two minus Y one divided by X two minus X one, यही लेते हो, ठीक है। इसी का यूज करके हम लोग स्लोप ऑफ क्यू आर निकालेंगे, स्लोप ऑफ पी के निकालेंगे, स्लोप ऑफ क्यू आर निकालेंगे, ओके। तो स्लोप ऑफ क्यू आर कितना हो जाएगा, तो आपको कोऑर्डिनेट देखना पड़ेगा क्यू आर, तो क्यू एंड आर, तो ए आर है, ठीक। अच्छा एक काम करता हूँ, रुको, यहाँ पे मैं सबको लिख देता हूँ, A T square and then comma two A T पहला, ठीक है। क्यू तो निकाल चुके हैं हम लोग, A upon T square minus two upon में कितना हो जाएगा T and P Q R, R का क्या, क्या गिवन था, तो आर का value in terms of R he given है, ठीक है ना, मतलब टी की जगह आर डाल दिया है, A R square and then कितना two A R and S कितना हो जाएगा, तो A S square and then comma two A S, और के कितना गिवन है, के का भी लिख देता हूँ, ठीक है ना, एक ही जगह पे, इससे आपको दिखना आसान हो जाएगा, लिखना आसान हो जाएगा। देखो मैंने सब लिख दिया। अब आओ slope of Q R, Q R देखो, स्लोप ऑफ क्यू आर यानी कि क्यू और क्या आर दो, तो ये कितना हो जाएगा two A R minus minus plus, क्योंकि Y two minus Y one होता है, तो टू ए आर यहाँ पे लिखेंगे हम लोग two A R plus two A upon T divided by कितना X two minus X one. अच्छा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा A R square minus A upon T square, A R square minus A upon T square which is equal to slope of P K. अब पी और के यानी कि पी और के में, ठीक है ना, तो zero minus two A T, zero minus two A T divided by क्या हो जाएगा हमारे पास, two A minus A T square, Two A minus A T square, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, minus two A T divided by, अच्छा नीचे से ए कॉमन ले लूँ क्या, टू माइनस टी स्क्वायर, जो कॉमन लो कॉमन निकालो, जो कैंसिल होता है कैंसिल आउट करते चलो, सिंपलेस्ट फॉर्म में क्वेश्चन को प्रोसीड करते चलो, ठीक है ना, लाकर। तो पहले तो यहाँ से ए और ए उड़ गया, ओके, यहाँ से भी ए कॉमन लेकर उड़ जाएगा, देखो यहाँ से ए गया तो यहाँ से सब गया, ठीक है, तो ऊपर में टू कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा मेरे पास आर प्लस यहाँ बचेगा one upon T, right, divided by यहाँ पे क्या बच गया, तो R square minus one upon T square which is equal to यहाँ पे क्या बचा, तो minus two T divided by two minus कितना टी स्क्वायर। देखो ए टू से आपका ए टू भी कैंसिल आउट हो गया, राइट। अब इसको कैसे प्रोसीड करोगे, कैलकुलेशन पे भी आपको ध्यान देना है। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करने से पहले एक काम करो ना, यहाँ पे A square minus B square apply कर दो, तो देखो ऊपर में लिखा हुआ है R plus one upon T divided by नीचे हो जाएगा R minus one upon T and then R plus कितना हो जाएगा one upon T which is equal to minus I think T लिखा हुआ है ऊपर में, बिल्कुल माइनस टी अपॉन में कितना two minus T square, right. तो कुछ गायब हो गया, देखो हट गया ना। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, यानी कि two minus T square equal to minus T into R minus कितना हो जाएगा वन अपॉन टी, ठीक है, विच इज इक्वल टू हो जाएगा minus T R and then plus कितना हो जाएगा minus T into minus one upon T कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, which is equal to two minus कितना टी स्क्वायर। हमें निकालना क्या था, आर निकालना था, ओके, इसको इधर लाओ, यानी कि टी आर इक्वल टू सबको इधर ले जाओ, वन माइनस टू प्लस कितना हो जाएगा T square which is equal to कितना हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन, तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा T square minus one divided by T. आ गया आंसर। देखो कोई ऑप्शन है T square minus one upon T, यानी कि डी ऑप्शन हो गया, ठीक है। ये रिजल्ट था, पी गिवन था क्यू निकालने के लिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। बाकी तो ये सब तो है ना स्लोप वाला, ये जो तो सबके माइंड में आ ही जाएगा, ठीक है ना। पैरेलल है तो स्लोप वाला कॉन्सेप्ट लगेगा ही लगेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए, if S T equal to one then the tangent at P and the normal at S to the parabola meet at a point whose ordinate. अच्छा, एक पॉइंट P है उस पर टेंजेंट का इक्वेशन निकालना है, एक पॉइंट S है उस पर नॉर्मल का इक्वेशन निकालना है, दोनों कहीं पे इंटरसेक्ट करेगा तो इंटरसेक्ट करेगा तो इंटरसेक्ट करने का मतलब है जहां पे इंटरसेक्ट करेगा और वहां पे एक्स वाई का वैल्यू निकालेगा, ठीक है। और ये वाई को क्या बोलते हैं, ये वाई को बोलते हैं हम लोग ऑर्डिनेट, ठीक है ना। ये हो गया मेरे पास, इसको बोलते हैं ऑर्डिनेट, ठीक है। और आपको क्या निकालना है, ऑर्डिनेट, मतलब आपको क्या निकालना है, वाई का वैल्यू निकालना है। मतलब पहले इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लिखेंगे, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लिखेंगे, ठीक है, और उसके थ्रू हम लोग दोनों को सॉल्व करके वाई निकालेंगे। क्लियर है ना? ओके, तो सबसे पहले पी पॉइंट, पी पॉइंट तो ऑब्वियस बात है बहुत ही स्टैंडर्ड पॉइंट है, ठीक है ना। ये पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट भी बोलते हैं Parabola का, जो कि गिवन था, ठीक है। और दूसरा एस, अच्छा एस का भी कोऑर्डिनेट दे रखा है एस में ही टू, क्या नहीं सॉरी एक मिनट, ए।
A S square and then कितना टू ए एस, ये वाला कोऑर्डिनेट है एस का, ठीक है, ओके। तो अब हमें निकालना है equation of tangent at P, ठीक है ना, डायरेक्ट रिजल्ट है टी वाई इक्वल टू क्या, x plus A T square. हमें निकालना क्या है, वाई निकालना है, मतलब दोनों जगह से मुझे एक्स का वैल्यू निकाल के कंपेयर करना पड़ेगा, सोचना, ठीक है। तो यहाँ से डायरेक्ट एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्स इक्वल टू हो जाएगा टी वाई अंदर माइनस कितना हो जाएगा ए टी स्क्वायर, ठीक है। इसको आपको नोट कर लेना है। और ए है ना, ए है आपके पास रिजल्ट, इसको भी आपको क्या करना था, याद रखना था, याद रखना है। अदरवाइज आप एक पॉइंट गिवन है, फिर आप Parabola को डिफ्रेंशिएट करोगे, स्लोप निकालोगे और पॉइंट स्लोप फॉर्म से इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालोगे, तो उससे भी बात बनेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। ये रिजल्ट है, इसको मैंने डायरेक्ट लिया, equation of tangent at P, मतलब इस पॉइंट पे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट यही होता है, ठीक है ना, Parabola पे, ओके। अब है एस पे क्या बोल रहा है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक रिजल्ट है, वो भी आपको याद रखना है। देखो equation of normal at A M square minus two A M क्या होता है, इक्वल टू क्या होता है मेरे पास, y equal to M x minus two A M and then minus A M cube. ये मैंने क्यों लिखा, क्योंकि ये रिजल्ट याद किया जाता है, ये रिजल्ट हमें याद होता है, ठीक है। और जिस पॉइंट से निकलता है वो पॉइंट भी हम याद रखते हैं ताकि क्वेश्चन जल्द सॉल्व हो जाए, ओके। तो ये आपको इक्वेशन ऑफ नॉर्मल है, पॉइंट क्या दे रखा है, ये दे रखा है ना। अब इस पॉइंट को आपको इसी से क्या कर देना है, कंपेयर तो कर देना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे टू ए एस है और यहाँ पे क्या माइनस टू एम, इसी दोनों को कंपेयर कर लेंगे, यानी कि two A S equal to कितना गिवन है, माइनस टू एम, ठीक है। तो टू ए टू ए उड़ जाएगा, यानी कि हम लोग क्या लिख सकते हैं, एम इक्वल टू डायरेक्ट मैं माइनस एस लिख दूँ क्या, एम इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस एन, मतलब जहाँ जहाँ एम है वहाँ माइनस एस अगर लगा दूंगा ना तो इस पॉइंट का नॉर्मल का इक्वेशन आ जाएगा इस पॉइंट से, ठीक है। तो अब हम जो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल आप लिखो, equation of normal at A A, A M square नहीं, अब हम लोग क्या लिखते हैं ए एस स्क्वायर, क्योंकि अब जो गिवन पॉइंट था उसका निकालते हैं, A S square and then two A S, ठीक है, इक्वल टू कितना हो जाएगा, वाई इक्वल टू क्या था एम एक्स, और एम की जगह क्या है, एम की जगह है आपके पास माइनस एस, ठीक है ना। यहाँ पे मैं नोट करके लिख देता हूँ एम इक्वल टू कितना है माइनस एस, ठीक है। तो y equal to M x यानी कि माइनस एस एक्स और क्या था माइनस टू ए एम। अच्छा एक काम करता हूँ, देखो माइनस टू ए और इंटू यहाँ पे चलो ऐसे लिख देता हूँ एक बार, okay, and minus A and then minus S यहाँ पे दिस, राइट, ठीक है। तो विच इज इक्वल टू हो जाएगा minus S x minus minus plus कितना हो जाएगा two S and then plus, अच्छा माइनस का cube minus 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 plus, यानी कि ये कितना हो जाएगा A S cube which is equal to कितना वाई। तो हमने यहाँ से एक्स निकाला था क्या, यहाँ से भी एक्स ही निकालेंगे, तो ए एक्स एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, two A S plus A S cube and then minus कितना हो जाएगा Y. So A X equal to two A S plus A S cube and then minus Y divided by कितना एस, ठीक है। तो इसको अगर मैं अभी वन टू किसी को माना नहीं है ना, तो देखो अगर इसको मैं वन मान लूँ और इसको मैं क्या मान लूँ, अगर टू मान लूँ, तो यहाँ पे मैं आराम से लिख सकता हूँ फ्रॉम वन एंड टू, दोनों एक्स को ही रिप्रेजेंट कर रहा है ना, तो दोनों वैल्यू आपस में क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या गिवन है, T Y minus A T square, यानी कि T Y minus A T square which is equal to, यहाँ पे जो एक्स क्या है, two A S plus A S cube, two A S plus A S cube minus Y divided by S, divided by S, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा S T Y minus A T square S equal to two A S plus A S cube and then minus कितना लिखा हुआ है, वाई, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पे कुछ गिवन था, एस टी इक्वल टू क्या गिवन है, वन गिवन है, तो ये वैल्यू पुट कहाँ पे करना पड़ेगा, तो देखो एस टी दिख गया, यहाँ पे वन पुट करेंगे यानी कि वाई हो जाएगा, माइनस कितना हो जाएगा A T square S equal to यहाँ पे हो जाएगा two A S and then plus यहाँ पे हो जाएगा A S cube and then minus Y. हमें वाई निकालना है, वाई को इधर शिफ्ट कर लेते हैं तो हो जाएगा two Y which is equal to इसको इधर कर लेंगे यानी कि two A S plus A S cube and then plus कितना हो जाएगा ए टी स्क्वायर एस। अच्छा अब देखो वाई का वैल्यू निकल चुका है, अब ऑप्शन देखना पड़ेगा। अच्छा वाई जो ऑप्शन है वो टी में है, ठीक है, और एस इक्वल टू वन दे रखा है, मतलब एस इक्वल टू कितना है, वन अपॉन टी है, ठीक है ना। S T equal to one है तो T equal to one upon S और या फिर S equal to one upon T, ठीक है ना, दोनों एक ही चीज़ है। तो हमें एस को रिप्लेस करना है, तो y equal to one upon two into, अच्छा देखो यहाँ से अगर मैं ए एस कॉमन ले लूँ पहले तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा टू एंड देन प्लस यहाँ पे बचेगा एस स्क्वायर प्लस यहाँ पे कितना बचेगा आर टी स्क्वायर, यही तो बचेगा, राइट। आप वैल्यू पुट कर लीजिए, वन बाई टू इंटू कितना हो जाएगा ए इंटू और एस इक्वल टू कितना है वन अपॉन टी, ठीक है, ओके सही जा रहा है ना सब, बिल्कुल। टू प्लस ये हो जाएगा वन अपॉन में एस की जगह वन अपॉन टी, यानी कि हो जाएगा one upon T square and then plus कितना हो जाएगा टी स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे बचेगा ए अपॉन टू टी, यानी कि वाई इक्वल टू टू से डिवाइड कर दिया, बिल्कुल ये बचेगा A upon two T bracket, यहाँ पे टी स्क्वायर आपका एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पे two T square, two T square plus one plus कितना हो जाएगा टी टू पावर फोर, ठीक है, which is equal to A upon में ये कितना हो जाएगा टू टी क्यूब, मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये लिखा हुआ है two T square plus one plus ये लिखा हुआ है टी स्क्वायर और यहाँ पे होल स्क्वायर, ठीक है, which is equal to A upon में कितना हो जाएगा टू टी क्यूब, और ये क्या लिखा हुआ है A plus B whole square, यानी कि टी स्क्वायर प्लस वन और यहाँ पे होल स्क्वायर। देखिए अब फाइनल यही हो सकता है क्योंकि T square plus one upon whole square A upon two T cube.
ये तो हट गया, ये भी नीचे में टू नहीं है, ये भी हट गया। अच्छा A upon two T cube this, यही तो है, बी ऑप्शन हो गया, ठीक है ना, बाकी सब नहीं होगा, यानी कि बी हो गया। देखो रिजल्ट याद है तो रिजल्ट कहाँ कहाँ था, एक रिजल्ट आपको ये भी याद रखना था, ठीक है ना, ये रिजल्ट आपको याद ही रखना था, ये रिजल्ट आपको याद ही रखना था, वरना आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। दूसरे एक उससे पहले जो रिजल्ट था कौन सा था, ये रिजल्ट था, कहाँ गया, उसको लिखा था नहीं मैंने, ये रिजल्ट है, ये भी आपको क्या याद ही रखना था। तो दो तीन जगह पे कैलकुलेशन पे आपको ध्यान रखना है। कैलकुलेशन में क्रॉस मल्टीप्लाई करने से पहले यहाँ पे मैंने क्या लगा दिया, ये वाला जो स्टेप था यहाँ पे आपको नोट करना था, ठीक है ना, ये नोट करना था क्योंकि मैंने यहाँ पे अप्लाई किया A square minus B square. Otherwise आप क्रॉस मल्टीप्लाई करते तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा लिखना पड़ता, हो सकता है मे बी, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा लिखना पड़ेगा तो दिक्कत होगा, लेकिन थोड़ा सा जितना सिंपलेस्ट फॉर्म में क्वेश्चन सॉल्व हो जाए ना, मज़ा तभी आता है। और jee advanced का प्रॉब्लम लेंदी नहीं है, देखो ये प्रॉब्लम कहीं से लेंदी नहीं था, कितना आराम आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है, क्वेश्चन जो था Conic Sections से है, coordinate, Conic Section theoretical chapter है, तो रिजल्ट आप याद रख लिए। देखिए Conic Sections क्वेश्चन आपसे चुटकियों में सॉल्व होने लगेगा। Thank you. jee advanced का पी वाई क्यू आप किस फॉर्मेट में चाहते हैं, प्रीवियस ईयर चैप्टर वाइज, मतलब पिछले दस साल का चैप्टर वाइज, या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप मुझे कमेंट करना, मतलब किस फॉर्मेट में मैं वीडियो अपलोड करूं ताकि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके।